इस लेक्चर में हम Beas river के बारे में पढ़ेंगे। ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट इसलिए अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में है। रिसेंटली न्यूज़ में क्यों हो इसके बारे में भी जानेंगे। पहले आप लोकेशन देखिए, ये इंडिया का मैप आपको दिखाई दे रहा है। ये यहाँ पे हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश में ये Beas river है जी। ये Beas river निकलती है और ये सतलुज में मिलता मिल जाती है यहाँ पे पंजाब में। ये Beas river आ रही है जी, ये वाली ये Beas river है और ये आपकी सतलुज रिवर है ये। तो ये Beas river सतलुज में मिल जाती है जी पंजाब में आके। तो कौन से प्लेस पे मिलती है जी? हरी के प्लेस पे। सारी डिटेल जानेंगे। तो पहले जानते हैं रिसेंटली न्यूज़ में क्यों है। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि दिल्ली में, मतलब दिल्ली में दिल्ली में यहाँ इस रिवर से पानी आता है, Beas river से। कितना? दो सौ बत्तीस million gallon per day water आता है दिल्ली में इस रिवर से। तो क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट इसको रोकने जा रही है, गोइंग टू स्टॉप ये वाटर को। तो क्यों रोकने जाइए? क्योंकि यहाँ पे एक रिपेयर वर्क चल रहा है जी। इस पे नांगल हाइडल जो चैनल है उसको बंद कर रही है गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट। वहाँ पे रिपेयर वर्क चल रहा है कुछ, इसलिए। तो क्या है, कम से कम जो पच्चीस परसेंट तक वाटर सप्लाई होती है दिल्ली में वो रुक जाएगी, इसलिए रिसेंटली न्यूज़ में है। और ये आए दिन न्यूज़ में रहती है क्योंकि Beas river को लेकर हरियाणा और पंजाब के बीच में भी डिस्प्यूट चलता चलता रहता है, तो इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब Beas river की लोकेशन पहले आप एग्जैक्टली देखिए, इस मैप को देखिए, इसे जूम करके देखते हैं हम। ये जी अपना हिंदुस्तान और ये आप देख रहे हो हिमाचल प्रदेश। ये यहाँ पे Beas river है जी, ये Beas river आपको दिखाई दे रही है। ये Beas river निकलती है जी यहाँ से, पीर पंजाल रेंज है जी, रोहतांग पास, वहाँ से निकलती है। और ये सतलुज रिवर आ रही है जी, ये आ रही, ये पंजाब में आके मिल जाते हैं जी यहाँ पे, ये हरी के प्लेस है। तो इसके बारे में डिटेल से अब पढ़ते हैं। आपने लोकेशन देख ली। ये Beas river ओरिजिनेट कहाँ से होती है? नियर रोहतांग पास। पास क्या होता है जी? दर्रा होता है। जैसे माउंटेन है, माउंटेन में से मान लो यहाँ से निकलने का रास्ता है एक जगह से दूसरे, तो ये पास है जी, पास, रोहतांग पास है जी। कितनी हाइट पे? सी लेवल से अगर इसकी हाइट देखें तो four thousand sixty two metre height पे है जी ये। और पीर पंजाल रेंज है जो पीर पंजाल की पहाड़ियाँ हैं जी यहाँ पे पीर पंजाल नाम से, उसके सदर्न एंड से निकलती है Beas river निकलती है, ये सोर्स है। और इसी के कुछ पास पे ही रावी रिवर निकलती है जी, यहाँ से रावी रिवर। तो ये क्या है, जो धौलाधर रेंज है, धौलाधर की पहाड़ियाँ हैं, उनको क्रॉस करते हुए आती है Beas river और साउथ वेस्ट डायरेक्शन में चलती है। और ये पंजाब में हरी के प्लेस पे सतलुज रिवर से मिल जाती है, ये आपको याद रखना है। तो इस तरह से क्या है, एक स्मॉल रिवर है, बहुत छोटी रिवर है, जो कि केवल कितनी इसकी लंबाई है, चार सौ साठ किलोमीटर लॉन्ग ये रिवर है, जो कि इंटायरली क्या है, within the Indian territories lie करती है। मतलब कि ये पूरी तरह से इंडिया के अंदर ही निकलती है और इंडिया के अंदर ही ये मिल जाती है। जैसे आपने देखा, जैसे मैप में सतलुज आगे चली जाती है, किसमें मिल जाती है, जो सिंधु रिवर है, इंडस रिवर, उसमें मिल जाती है। इंडस इंडिया, ये नेपाल से होकर इंडिया में, पाकिस्तान में चली जाती है। तो ये क्या सिर्फ इंडिया से ही निकलती है और इंडिया में ही मिल जाती है सतलुज रिवर में। तो ये याद रखना आपको। तो इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही। अब मिलेंगे किसी और लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इंतज़ार।